हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ शमशाद हुसैन। आज का ये वीडियो बड़ा ही स्पेशल है। सरकार के तरफ से एक योजना निकाला गया है जिसमें 1500 रुपये प्रति माह आपको मिलेंगे, डायरेक्ट पैसा खाते में जाएगा और 50 रुपये आंगनबाड़ी सेविका को मिलेगा। तो 50 रुपये किस बात का होगा, 1500 रुपये किस बात का होगा, जानने के लिए ये वीडियो आपको अंत तक देखना चाहिए। आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर Bihar से हो आप फिर तो आपको ये चैनल सब्सक्राइब करना ही चाहिए, क्योंकि यहाँ से आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलता है वो डायरेक्ट आपके काम का होता है। चाहे वो Bihar सरकार की तरफ से छोटा योजना निकाला गया हो, बड़ा योजना निकाला गया हो, सभी के सभी आपके काम का होता है, वरना बकवास की न्यूज़ बहुत सारे चैनल में दिखाए जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर बताया गया है अब अनाथ बच्चों को सरकार खोज रही है और यहाँ पर बच्चे जो भी सेविका खोज करके देंगी उनको 50 रुपये दिया जाएगा। तो जो अनाथ बच्चे खोजे जा रहे हैं सरकार के तरफ से, सरकार इसको खोज रही है, उस बच्चे को 1500 रुपये और जो बच्चा खोज करके आंगनबाड़ी सेविका देंगी उसको 50 रुपये। इतना सुनकर आप वीडियो छोड़कर चल दिए। सुनिए भाई साहब, थोड़ा देख लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये अनाथ बच्चे आप भी हो सकते थे। रब का शुक्रिया अदा करो आप कि इसमें आप शामिल नहीं हो। तो कभी-कभी दूसरों के लिए भी जी लेना चाहिए, इसी का नाम तो ज़िंदगी है। क्योंकि ये अनाथ बच्चे, इनको तो पता है नहीं, ये ऑनलाइन करना जानते हैं नहीं, तो इनको आप जानकारी दोगे, इनको पकड़ करके दोगे तो कहीं ना कहीं आप अगर अपने जेब से पैसा नहीं देते हो, सरकार ही देती है, तो ये भी एक जो है बड़ा, आप अपने लैंग्वेज में उसको पुण्य कहते हो, हम अपने लैंग्वेज में उसको सवाब कहते हैं, सदका कहते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा काम है, तो ऐसे काम करना चाहिए। खबर सुन लीजिए, उसके बाद आप अपनी प्रतिक्रिया नीचे दे दीजिएगा। बताया जा रहा है यहाँ पर नीतीश कुमार के दिशा निर्देश पर कोरोना महामारी में अनाथ हुए 0 से 18 साल के बच्चों को बाल सहायता योजना से आ, जोड़ा जा रहा है। यहाँ से जो 0 वर्ष से 18 साल तक के बच्चे हैं उसको बाल सहायता योजना से जोड़ा जाएगा, जो कोरोना काल में, आ, काल में उनके माता-पिता गुजर चुके हैं या फिर दोनों में से कोई एक, ठीक है। योजना के तहत सभी अनाथ बच्चों को प्रति माह 1500 रुपये दिया जाएगा और अनुदान के माध्यम से सामाजिक सुरक्षा प्रदान किया जाएगा। इसको लेकर समाज कल्याण विभाग ने एक गाइडलाइंस जारी किया है, जिसके मुताबिक अब आंगनबाड़ी सेविका भी इस योजना से उनको भी जोड़ दिया गया है। जो सेविका ऐसे अनाथ बच्चों की खोज करेगी, चूंकि जाहिर सी बात है यहाँ पर सरकार को तो पता है नहीं, अभी तक 30 बच्चे यहाँ पर मिल पाए हैं और बहुत सारे Bihar में ऐसे बच्चे हैं जिनके माता पिता दोनों गुजर चुके या फिर सिर्फ एक पेरेंट्स गुजर चुके हैं। तो यहाँ पर सेविका को भी लगाया गया है ताकि वो खोज करके दें और उनको 50 रुपये यहाँ पर मिले। हालांकि 50 रुपये कोई ज़्यादा रकम नहीं है, ठीक है, लेकिन आप इसको इंसानियत के नाते कर सकते हैं।
आगे आपको बताया जा रहा है जो सेविका इस योजना से भी जोड़ दिया गया है सेविका को, जो सेविका ऐसे अनाथ बच्चों की खोज करेगी उसे प्रोत्साहन राशि के रूप में प्रति बच्चा पचास रुपये देने का प्रावधान किया गया है ताकि कोई अनाथ बच्चा यहाँ पर छूटा ना रहे। आगे बताया जा रहा है तीस बच्चों की अभी तक जानकारी सरकार के पास मिल पाई है। कोरोना काल में अनाथ होने वाले बच्चों की संख्या अभी तक विभाग के पास लगभग तीस पहुँचा है। सोचिए ये कितने मतलब शर्म की बात है यहाँ पर युवा के लिए, आपके लिए जो वीडियो देख रहे हैं उनके लिए कि आपके अगल बगल आस पड़ोस में ऐसे लोग हैं और आप उसकी जानकारी नहीं दे रहे हो, तो कम से कम आंगनबाड़ी सेविका तक तो इसकी जानकारी दे दो। बताया गया है कि अभी तक तीस ही आंकड़ा पहुंचा है और वहीं कई आवेदन को रद्द भी कर दिया गया है। योजना लागू होने के बाद इसमें गलत ढंग से आवेदन करने वालों को जांच के बाद हटाया गया। अब इसमें भी लोग अपना आवेदन दे दे रहे हैं कि भाई हमारा ही बच्चा अनाथ हो चुका है, तो ऐसा क्यों करना है, जिसके लिए ये योजना है उसको लाभ लेने दीजिए ना। इन सही अनाथ बच्चों को अगले माह से योजना का लाभ मिलने लगेगा, यानी अगले माह से उनको पंद्रह सौ रुपये मिलने लगेगा। पंद्रह सौ रुपये प्रति महीने दी जाएगी राशि, अगले माह से ही उनको पैसा मिलना चालू हो जाएगा। जीरो से अठारह साल के वैसे बच्चे जो कोरोना के कारण अनाथ एवं बेसहारा हुए हैं, जिनके माता-पिता दोनों की मृत्यु हो गई है और इसमें कम से कम एक की मृत्यु हुई है, तो उनको भी योजना का लाभ मिलेगा। योजना के तहत 18 वर्ष की आयु तक प्रति माह पंद्रह सौ रुपये दिया जाएगा। योजना का लाभ प्रति माह लाभुकों एवं पालन करने वाले परिवार के नाम से संयुक्त रूप से खा जो खोले गए खाते हैं, बचत खाता, उसमें भेज दिया जाएगा जो उसका पालन पोषण कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए मासी के घर में या फिर और किसी के घर में या फिर कोई उसको पोल पास रहा है जिसका कोई नहीं था, तो आप लाभ ले सकते हैं। आप चूँकि आप, आप उसको पोल पास रहे हैं, आप उसकी देखभाल कर रहे हैं, तो आप ले सकते हैं, आप आवेदन दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है। अगर किसी बच्चे का कोई पालने या रखने वाला नहीं होगा तो उस स्थिति में अनाथ बच्चों का जो देख रेख है वो सरकार यहाँ पर करेगी और उसका संरक्षण राज्य सरकार करेगी। और इस योजना में योग्य जो बच्ची का नामांकन नहीं है उसका कस्तूरबा गांधी में बालिका आवासीय विद्यालय में प्राथमिकता के आधार पर नामांकन भी हो जा सकता है। कैसे करना है आपको आवेदन? आप अगर पाल पोस रहे हैं या फिर आप उनके पेरेंट्स नहीं हैं, आपने गोद लिया है या कहीं से उसका हित जन लगते हैं, कोई रिलेटिव लगते हैं, तो आप आवेदन कैसे कर सकते हैं? योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक सहायक निदेशक जिला बाल संरक्षण इकाई कार्यालय समेकित बाल विकास परियोजना के कार्यालय आंगनबाड़ी केंद्र से मुफ्त में आप जाकर कर सकते हैं। इस आवेदन को भरकर आंगनबाड़ी सेविका को आपको दे देना होगा। योजना का लाभ देने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। चयनित अनाथ बच्चों को राशि देना शुरू किया गया है। विभाग की ओर से इसके लिए एक गाइडलाइंस जारी किया गया है और आंगनबाड़ी केंद्रों पर भी फॉर्म मौजूद है, वहां से भी फॉर्म भरकर आप दे सकते हैं। अब दीजिए अपना प्रतिक्रिया नीचे आप, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और फ्रेश टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।